नमस्कार दोस्तों, माय सिंपल terrace garden में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि हम गेंदे के प्लांट को कटिंग से लगाएँ या सीड से। और यदि आप जानना चाहते हैं तो इसके लिए आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। और यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिए। पर उससे पहले चलिए दोस्तों, आपको मैं अपने garden का overview दिखा देती हूँ। और ये देखिए मेरा terrace garden और पूरा गेंदे के फूलों से भरा हुआ है। और इधर आप जो गेंदे के प्लांट्स देख रहे हैं, ये सारे मैंने जुलाई के महीने में कटिंग से grow किए थे। और देखिए दोस्तों, हैवी क्वांटिटी के कारण ये सारे प्लांट्स अब गिर रहे हैं और साथ ही साथ इनके जो फ्लावर्स हैं वो भी अब स्पेंड हो रहे हैं। और इधर देखिए दोस्तों, ये जो ग्रीन कलर में आपको ये प्लांट दिखाई दे रहे हैं, तो इनकी कटिंग मैंने अक्टूबर के महीने में लगाई थी और अब ये भी फ्लावरिंग के लिए तैयार हो चुके हैं। तो दोस्तों, ये एक ऐसा प्लांट है जिसे हम सालों साल अपने garden में ऐड कर सकते हैं। मतलब हम किसी भी सीज़न में इस प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं। यह बहुत ही आसानी से कटिंग से grow होने वाला प्लांट है। और इधर देखिए दोस्तों, ये लड्डू गेंदा, तो इसके जो फ्लावर पत्तियाँ होती हैं वो काफ़ी छोटी होती हैं और जो फूलों का साइज़ होता है लगभग एक समान होता है और इनका जो शेप होता है वो बिल्कुल लड्डू की तरह दिखाई देता है। और इधर देखिए दोस्तों, मेरे कुछ और प्लांट्स लगे हुए हैं। और चलिए आपको मैं अपने garden का एक नया फ्लावर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये नया फ्लावर, जी हाँ दोस्तों, ये कनेर के फ्लावर्स हैं। और पिछले साल नवंबर के महीने में मैंने इसे रिपोर्ट किया था और इसका वीडियो भी आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ था। तो ये देखिए, एक साल बाद इसमें फ्लावरिंग हो रही है और इस फ्लावर को तो आप सब जानते ही हैं, ये मेरे garden का ऐसा फ्लावर है जो साल भर मेरे garden की शोभा को बढ़ाता है। और ये देखिए दोस्तों, मेरे garden में खिला हुआ एक और नया फ्लावर, जी हाँ दोस्तों, ये भी कनेर का ही फ्लावर है जो डार्क पिंक कलर में खिला हुआ है। तो दोस्तों, इसमें भी एक साल बाद ही फ्लावरिंग हो रही है। और इधर देखिए मेरे कुछ और गेंदे के प्लांट्स लगे हुए हैं। तो दोस्तों, ये सभी मेरे देसी वैरायटी के प्लांट्स हैं और बिना किसी फर्टिलाइज़र के ये इतनी हैवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग कर रहे हैं कि मेरा जो प्लांट है वो भारी होकर नीचे की ओर गिर गए हैं। और ये देखिए क्यारी में लगे हुए हैं, फिर भी ये नीचे की ओर गिर गए हैं। दोस्तों, मेरे पास सपोर्ट देने के लिए कुछ भी नहीं है और जब मैं इन्हें लकड़ी का सपोर्ट देती हूँ तो लकड़ी भी नीचे गिर जाती है। तो मैंने इन्हें इनके हाल पर ही छोड़ दिया है। ये देखिए सारे के सारे प्लांट्स अब नीचे लटक रहे हैं।
दोस्तों, मुझे इन्हें बांधने के लिए कोई सपोर्ट भी नहीं मिल रहा है। और ये देखिए, पूरी तरह से मेरा प्लांट कैसे नीचे झुक गया है। बिल्कुल पतली पतली स्टेम है और इतनी ज़्यादा हैवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग है। तो देखकर मन खुश भी होता है और काफ़ी दुख भी लगता है कि मैं इतने सारे फ्लावर्स को बचा नहीं पा रही हूँ। खैर, कोई बात नहीं, मेरे garden में ये फ्लावर्स काफ़ी दिनों से फ्लावरिंग कर रहे हैं। जितने दिन तक टिक जाते हैं उतने ही ठीक हैं। और इधर देखिए दोस्तों, आपको मैं एक और फ्लावर दिखाती हूँ। और ये देखिए, ये ये भी मेरे गेंदे का ही फ्लावर है और इस प्लांट को मैंने कटिंग से grow नहीं किया था। जी हाँ दोस्तों, इस प्लांट को मैंने कटिंग से grow नहीं किया था। ये मेरी क्यारी के साइड में उगा हुआ एक प्लांट है और यह प्लांट शायद सीड से ही grow हुआ है। तो दोस्तों, आप इसके फ्लावर्स देख सकते हैं। इसके फ्लावर्स सिंगल पेटल में पांच पंखुड़ियों में खिले हुए हैं और इसके अलावा मेरे पास जितने भी गेंदे के प्लांट हैं सभी में गुच्छों में फ्लावरिंग हो रही है। तो दोस्तों, जब भी हम किसी गुच्छे वाले फ्लावर्स की सीड्स grow करते हैं तो कभी-कभी सीड्स में हमें अच्छे से रिजल्ट नहीं मिल पाते। कुछ प्लांट हमारे इस तरह से फूलों वाले निकल आते हैं तो कुछ प्लांट्स हमारे सिंगल पेटल वाले भी निकल आते हैं। तो दोस्तों, यही फ़र्क है सीडलिंग grow करने में और कटिंग्स grow करने में। इसलिए आप जब भी इस प्लांट को अपने garden में ऐड करें तो हो सके तो आप इसकी कटिंग ही grow करें। तो दोस्तों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Bye, happy gardening.